असलाम वालीकूं आज हम बनाएंगे मतन सीक कबाब ये मतन के खीमे से बनते हैं मिंस्ट मीट इसके लिए हमें चाहिए देर कप मतन का कीमा इसको अच्छे से वाश करें और ड्राइ करके फिर यूज करें अब हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट त्री टेबल अब वन बाइवन हम सब इसमें सुके मसाली डाले के वन फोट टी स्पून टर्मरीक पाउडर डालें हाफ टी स्पून रेच चली पाउडर डालें वन टी स्पून चिली फ्लेक्स डालें मतलब साबुत लाल मेर्च को भून कर फुटी हुई हाफ टी स्पून धन्या पाउडर डालें पाउडर बन्या मेर्च टी स्पून तक ताब्लें तक टी स्पून निव को ठीज़ खाई राव्न अर्या हूडर रिक्ट लाद की आसती सून पाउडर तन सून खर टाई lemon juice डाले, नीमू का रस 2 टेबल स्पून fried onion डाले मतलब बिरिस्ता डाले द्रेश करके अब इसमें 1 फोर्थ का chopped onion मतलब प्यास डाले चॉप करके a handful मतलब मुट्टी भर धनिया चॉप करके डाले और साती सात कुदीना भी हमें ऐसे ही चॉप करके डालना है हाफ टेबल स्पून नमक डाले सॉल डाले अब उसको अच्चे से mix कीजिए अच्चे से हातों से उसको मसल लिए सब मसाले कीमे में लगनी चाहिए इनिया में लगनne वापस से और एक बार उसको अच्छे से मिक्स करके लीजे अब अपना मारीनेशन रेडी है अब हम एर टाइट कंटेनर में इसको एट आवर्स या तो फिर होल नाइट के लिए फ्रीज में रखेंगे मारीनेशन के लिए अब एक फ्राइंक पैन में टू टेबर स्पून ऑईल डालिए और इसको टैन मिनिट्स के लिए मीडियम फ्लेम पर रखिए आदा घंटा पहले अपने मारीनेशन को बाहर निकाल ले फ्रीज से फ्राइ करने के पहले और उसको अच्छे से मिक्स करके ले एक बार देखिए अपने मारीनेशन कितना ड्राइ है एक पानी का बाउल भर कर ले जिसमें हम अपने हैंस डिप करें एक स्मॉल बाल बना के लीजिए आपकी मर्जी है आप जितना बड़ा बनाना चाहते है उतना बड़ा बाल ले सकते है अब मैं आपको बताती हूँ कबाब हम कैस इसकुन भी यूज़ कर सकते हैं मैंने यहाँ पर बुडन स्टीक ली है अपने बॉल को बीच में से प्रेस करते करते अपने हैंड और फिंगर से उसको शेप देते जाईए पहले प्लेंग कीजिए फिर उसको अपने थंब से कबाब की शेप दीजिए यह देखें अपने थंब से कितनी अच्छी डिजाइन बन रही है कबाब्स की इतने अच्छे बहतरीन दिख रहे हैं वह अब हम स्लोली अपने कबाब्स को बुडन स्टिक से निकाल लेंगे और प्लेट में रखते जाएए अदरवाइस आप डायरेक्ली फ्रेंक पन में अच्छी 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 होल होते हैं कबाब्स के अब आप ऑईल का टैंपरेचर चेक कीजिए दस मिनिट के बाद उसका टैंपरेचर चेक कीजिए कितना होट है करके हो अब हम अपने वन बाई वन करके सब कबाब क्बक्स कीजिए lucky जीए ऑगरेचर की कि उसकी की बाईप यहल मिनने वन बाईप हो खो जा यहुचरे की कितने करेंपरेचर आपके कीजिए अब worked क्वागं यहल मैं पोजेग सकुद्बरेचर समय को सियके क अब मैं अब झाल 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 अब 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 ते कबाब्स रेड़ी हो का है अगर आपको हमारे वीडियो पसना आए तो प्लीज आप इसे लाइक कीचे शेर कीचे और सब्सक्राइब कीचे थेंक यू हम्म्म जिली चाच